नमस्ते, welcome to my kitchen. आज हम अपने किचन में लेके आ रहे हैं bharva baingan, जो इसके मसाले काफ़ी टेस्टी हैं और बैगन bharva baingan बहुत ही टेस्टी है बनते हैं ये। और इसे आप चावल, दाल चावल के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ सर्व करिए, बहुत पसंद आएंगे आगे आपको। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और जो पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा कि जो भी वीडियो लाएँ आप तक पहुँच सकेंगे। तो ये देखिए मैंने बैगन ले लिए हैं। इस तरह से इनके डंठल जो लंबे हैं वो हम काट लेंगे और इस तरह से इन्हें भी हम निकाल लेंगे। इन्हें हम इस तरह से निकाल ले रहे हैं और सभी को हम निकाल देंगे। अभी बैगन को ऊपर से इस तरह से हम इन्हें कट लगा देंगे। देखिए इस तरह से हमने काट लिया इन्हें। एक और भी काट के दिखा दे रहे हैं आपको। इस तरह से इन्हें काटेंगे, जिससे जो मसाले जो फिलिंग करेंगे इनका काफ़ी अच्छे से भर जाते हैं, बहुत अच्छे से भर जाते हैं ये। तो इस तरह से हमने काट लिया है। अब चलिए हम मसाले रेडी करते हैं इनके। तो हम तो थोड़ा सा हम तेल डाल देंगे एक चम्मच के लगभग। इसमें थोड़ा सा हींग डाल देंगे। इसके बाद थोड़ा सा हम अजवाइन डाल देते हैं। एक चम्मच हम कूटा हुआ लहसुन डाल देंगे, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। अब देखिए थोड़ा सा भुन चुके हैं ये। अब इसमें हम डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच हम बेसन डालेंगे। इन्हें भी अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए अच्छे से भुन जा रहे हैं ये। ये भुनने से काफ़ी अच्छा कच्चापन दूर हो जाता है और काफ़ी टेस्टी लगते हैं ये। देखिए भुन चुके हैं ये। अब गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। अब मसाले डालेंगे। एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें हम डाल दे रहे हैं धनिया पाउडर। अब थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे। थोड़ा सा हम लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। अब थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। अब थोड़ा सा हम गरम मसाला डाल देंगे। अब टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। गैस ऑफ है बहुत, लेकिन गर्म रहता है तो इससे अच्छे मिल जाते हैं ये। देखिए काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं ये। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भरा हुआ अमचूर पाउडर डाल देंगे। इससे थोड़ा सा टेस्टी हो जाता है, काफ़ी चटपटा हो जाता है ये मसाले और काफ़ी टेस्टी लगते हैं ये। तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया हमने और अब इन्हें दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। एक बाउल में निकाल लेते हैं इन्हें हम।
देखिए हमने निकाल लिया है, लेकिन काफ़ी ड्राई लग रहा है अभी इसमें। तो इसमें हम दो चम्मच के लगभग हम सरसों का तेल डाल देते हैं। इन्हें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। काफ़ी अच्छे से हो चुके हैं ये। अब ये आपके मसाले चटपटे बहुत हैं, ये रेडी हो चुके हैं। अब बैगन ले लेंगे हम, इन्हें अच्छे से डाल के दबा दबा के हम इन्हें फिल कर लेंगे, दब भर लेंगे। इस तरह से इन्हें दबाते हुए हम भरेंगे दोनों साइड से। इस तरह से काफ़ी इजीली इसे हम भर ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। तो देखिए काफ़ी अच्छे से ये हो गए हैं। इसी तरह हम सभी को हम भर लेंगे, दबा दबा के हमें भरना है। देखिए हमने भर लिया सभी को, ये रेडी हो चुके हैं। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो पैन ले लेंगे, उसमें हम एक से डेढ़ चम्मच हम सिर्फ तेल डाल रहे हैं। इसमें बहुत ही कम तेल में ये बन जाते हैं। तो अब हमने डाल देंगे, अच्छे से मिला लेते हैं इन्हें। अब दो मिनट के लिए इन्हें ढक देंगे। लो फ्लेम में ही ढकना है क्योंकि ये जलने का डर रहता है। अभी दो मिनट हो चुके हैं, इन्हें फिर से हम पलट लेंगे धीरे से। इस तरह से हम धीरे धीरे पलटना है क्योंकि मसाले भी निकलने का डर रहता है, तो इसलिए हम धीरे धीरे पलट लेंगे। अब फिर इन्हें फिर से दो मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे कि नीचे से भी वो पक जाएंगे। देखिए ये काफ़ी अच्छे से नीचे से भी पक चुके हैं। तो ये आपके ये पलट लेंगे इन्हें हम। ये देखिए फिर से इन्हें एक मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे कि जो भी कच्चापन होगा वो दूर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा आपका। तो अब देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है ये। तो इसे देख चेक कर लेते हैं एक बार हम। आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, और जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा ये। तो वीडियो देखने के लिए thank you so much.